हेलो दस्तों स्वागत है आप सभी आज के स्उडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आप स्नेप्च het का यूज करते हैं स्नेप्चット पर कोई भी फिल्टर आपका काम नहीं कर रहा है यानि कि कोई भी फिल्टर आपका लग नहीं रहा है तो आप इस problem को कैसे ठीक कर सकते हैं आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ वीडियो को आप पूरा जरूर देखिएगा देखिए अगर आपके भी Snapchat पर ऐसा आता है वहाँ पर आपकी जो अंजीबी खतम होने के बाद आपकी जो स्पीड हो वह कम हो जाती है तो अभी आप चेक किजिए अगर यह सब ठीक है तो उसके बाद आपको कुछ सेटिंग करना है चलिए बताता हूँ तो इसके लिए आपको back आना है back आने के बाद यहाँ पर आपको जाना है अपने मोबाल का जो setting उसको open करना है तो यहाँ पर आप सेटेंग open करेंगे तो यहाँ पर आपको एक option मिलेगा mobile network का तो आप उसे पर click किजिए उसके बाद यहां पर आपको एक option मिलेगा data usage का तो यहां पर आपको उस पर click करना है तो इक click करने के बाद यहां पर आपको आना है यहां पर आपको नीचे एक option मिलेगा network access का तो इस पर click कीजिए तो यहां पर आपको जितनी भी सारी application आपके mobile होगी वो सारी application यहाँ पर आपको दिखाई देगी तो यहाँ पर आपको Snapchat को ढूंड़ना है यहाँ पर तो यहाँ पर आपको Snapchat आजाए तो आप उसे क्लिक कीजिए तो यहाँ पर आपको बहुत सारे ओप्सन देखने को मिलेगा अगर आपका इस नीचे वाले पर है डिसेबल नेटवर्क पर तो आप सबसे उपर वाले पर यहाँ पर क्लिक कीजिए उसके बाद आप बैक आईए बैक आने के बाद आपको क्या करना है आपके मोबाइल में जो फ्लाइट मोड है उसको आपको दो से तीन बार ओफ करके ओन करना है उसके बाद आपका जो भी मोबाइल है उसको आपको एक बार रिस्टार्ट करना यानिके ओफ करके ओन करना है उसके बाद आपना स्नाप्चेट कर प्ले सटोर पर जाएए प्ले स्टोर पर जाने के बाद यहां पर आप सर्च कीजिए א।ek और यहां पर आपको अबपडेट दिख रहा है तो आप इसे। अपड़ेट बरने बाद आप इसे अपन कीजिए तो आपका जो भी प्रोब्लम था यहाँ पर स्वाल हो जाएगा तो यहाँ पर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें चैनल पहने तो चैनल को सब्सक्राइब करें